नए वीडियोज देखने के लिए शिमारू चानल को सब्सक्राइब करें रोटियां सहिक रहे हैं, बताओ आज कलना आपकी यही आदत हो गई है अरे अपने आशिक को कोई आसे तड़पाता है क्या तो तुम भी पहले जैसे कहा रहे पहले तो बिना मांगे सब कुछ मिल जाता था और अब सोच दो कि साब कुछ मुफ्त में मिल जाए ऐसा बिलकुल नहीं है इस बार हम आपके लिए एक ऐसी खास चीज लेकर आए है देख कर जूम उठेंगे आप सच्ची? क्या? सोना है ना? 100% शुद्ध सोने का तो फिर मिलने में इतनी दे रही क्यों? और वैसे भी, हमने किसी का उधार नहीं रगते हैं पता है ना तुमिल? हाँ, वो तो है और हम भी पूरा वसूल करने वालों में से हैं और एवाद तो आप जानते ही हैं है ना? हम, अच्छे से पत्ता है आल पत्तो? कि बहुरिया ना लगता है हमको ना माल डालेगी अ, अम्मा जी क्या हुआ? अब ठीक तो? बानी लादो क्या? यह ओरत ना हमको मारना चाहती है पता है हमको दमा है फिर भी अम्मा, हमें क्या पता कि आप हमारी जासुसी कर रहे हैं छुपकर? हमतों चोखा मनानेंगें मिडची सेख रहे हैं लीजिये, पानी पी लीजिये पी लीजिये कहां इलाके में पहले जैसा सत्संग भजन होता है घर बैटे बैटे इंसान हमारी उमर में तो बहुत बोर हो जाता है यह तो सही कहां माजीया जाते है? है प्रणा ममा एकदम बेखांदानी है यह तुम्हारी बीवी इसने ना जान भूचकर मिर्ची जलाई है इसको पता है के हमको ना दमा है अब चोखा बनाने के लिए मिर्ची तो सेख नहीं पड़ेगी ना अब अगर किसी को हर बात पर लड़ने की आदद हो तो इसमें हम क्या कर सकते हैं? अरे अम्मा आप जाने भी दो तो छूटी-शूटी बात्तों का बतंगड बनाना ठीक नहीं है अच्छा? तो बातता बतंगड हम बना रहे हैं देखें अम्मा, हमसे अच्छे से बात कीजिए बढ़ना आपके लिए अच्छा नहीं होगा, कह देते हैं हम कि अधी? अम्मा से ना तभी से बात करो हाँ हाँ, यह अच्छा है आप भी ना सिथ हमें ही सुनाओ पाकी तो कोई किसी को बोले का नहीं और हाँ, हमें यह भी पता है कि अगर हमें कुछ हो गया ना तो आपके मुझा ओप तक नहीं निकलेगी दिखा? दिखा कैसी गुसा चड़ा रहता है इसके नाप पे? मा, आप भी कम गुसाल नहीं हो अरी छोटी-छोटी बातों को बतंगर बनाओको तो खासपड़ोस में क्या इज़त रहेगी हमारी? अच्छा, तो इज़त बचाने के लिए हम उसे चार जूते खा ले वा, क्या विचार है तुमारे? मा, आप निदी, हमें माफ कर दो देखो, हम गुस्ते में कुछ ज्यादा ही भूल गए माफ कर दो कि आपना अपने ड्रामा बंद कीजिये यह जो कुछ भी हो रहा है, सब आपकी वज़े सो रहा है ने बार हमने आपसे बोला कि हमें यहां से ले चलिए लेकिन नहीं, आपने हमें यही छोड़ रखा है अच्छ, आप जाने भी दो देखो, गुस्ता थूख दो यह को अम्मा की तरफ से हम आफ ही मंगते हैं और तुमसे वादा करते हैं कि अगले छे महने में तुम्ही हां से लेकर जाएंगे खुश ना? तो फिर उच्छ, हो जाएंगे हम अच्छ, ना? अच्छ, ना? हमको एक चोड़ी हाथ चूड़ा बनगा दीजी सोने का हमरा बड़ा महने क्लिए अब देखो अभी रुख जाओ, लागो के बात है इतने पैसे नहीं है मेरे पास अच्छ, तो एक जोड़ी हाथ शंकरी बनवा दीजे ना नोती, तुम समझने कोशिश करो लो अरे, इतनी हैसियत नहीं है हमारी अरे, पूरे कर्ज में डूब है आपने ऐसे ही बोलते आ रहे हैं चार साल हो गया है हमारी शादी को आपने कभी भी मुझे एक बीटीज बना कर दीए सोनी की जबकि आपको अच्छे से पता है कि हमें सोना कितना जादा पसंद है निती ही तुमारी सारी बाते सच है लेकर हम कर्ज चुकाने के बज़ा है ये फालतू की चीज़ों में पैसे खर्च करने लगे तो हमारा घरबार निलाम हो जाए जब कर्ज से निपढ लेंगे तो मैं सब कुछ खरीदवा देंग हाँ मेरी हाद चोड़कर तुम दोनों से किविंकिया तो साथ में मिल जूल कर रहा है न हाँ हम तो शानती रहते हैं बस अम्मा अमे न छेबे यह तो दूद की धूली है न रात दीन हमारी आरती जो उतार्ती है अब अमा जाने भी दो नेखो रोज रोज का घर है कलेश अमसे साहा नहीं जाता है अब कम से कम मेरे लिए ही सोड़ी हो बूल जाओ सब कुछ जाता हूं माताजी हाँ तबाल की जाना अचिस आरे हैं सोना भाभियम आपसे मिल्ले बूस्मचची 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 जाची? वो घर पे नहीं है, तुम बाल में आना. क्या? अब जाओ, खड़े के हूँ? अरे कौन कमबक उनसे मिल ले आए? मैं तो आपसे मिल ले आया हूँ. बस गंपम कर रहा था कि वो घर पे है या नहीं? और हाँ, वैसे भी मैं आपके लिए एक बहुत खुब सुरत चीज ले कर आया. क्या? अपने हाथ दीजी. कैसा लगा? हमें लगा यह सोने के हैं. अरे भाबी जी, यह सोना नहीं, लेकिन सोने से कम भी नहीं है. स्कूप पहनने के बाद आप टॉप की हिरोनी लगोगी. बस बस, जाता फुसलानी की जरूतनी है और वैसे भी, सोना तो सोना होता है, उसके जैसा कुछ भी नहीं. और यह आर्टीफिसल चीज के लिए है, थैंक्यू. सिर्फ थैंक्यू से काम नीचे लेगा, भावी जी. बस, इत्ता ही. अब और क्या चाहिए तुम्हें? भावी जी, अब तो हमारी खुआइश पूरी कर दो, और वैसे भी, घर में कोई भी नहीं है. अच्छा, तो तुम इस आर्टीफिशल चीज के लिए इतने बड़े सपने देख रहे हो? तुमको पता है कि हमारे चाहने वाले हमें सोना भावी क्यों कहते हैं? क्योंकि हमारे साथ टाइम दिताने के लिए उनको हमें सोना देना पड़ता है. तुम जब तुम्हारे पास हो, तब आजाना. ठीक है भावी, अब तो हम सोना लेकर ही आएंगे, तैयार रहेएगा, सोना भावी. कि अजाना भावी, तैयार वाहे हैं. पास्ट बत्रश में सोना भावी, तैयार लेकर हैं.. झाल झाल इतना रिस्क लेकर हम आपके लिए आते हैं अब ये क्या है आहां बिना टेक्स दिये कैसे चले आओगे ओ टेक्स वहाद अच्छे हैं अच्छे लगे शुरू करें अब इतना टेक्स दिये के बावजूद भी अगर हमें बहुत स्यारा इंतिजार करना पड़ेगा तो आपको जुरुमाना देना होगा अच्छा ठीक है आपना बंग्दी शे बहुत लगाती हैं ये मत करो वो मत करो यसे आप मान लेते हो हैं अच्छा अच्छा पिटाई खाने के पहले वैसा काम तो कर लें अर्ये! पाने! अम्मा! अरे रूप! कौन है? अरे कौन है? अरे रूप! अरे रूप! ए! क्या हो आम्मा क्यों चिला रहे हो? कौन था? अच्छा हमको क्या बेवपूफ समझ के रखे है? तुमने ही उसको बिलाया होगा! बताउ कौन था? अम्मा, हमें कैसे पता होगा की कौन था? जो सकते हैं, कूई चोरो! नंगा हो की चोरी करने आया था? तुम पोई मिलने आया था वो? कौन था, बताउ माँ, आपका जमाग तो ठीक है? अम्मा, हम आपका लिहाज करते हैं इसका ये मतलम नहीं कि आपका जोद ही में आए वो आप करेंगी अहिंदा से अगर हमारे उपर हाथ उठाया ना तो हमसे बुरा कोई नहीं होगा अगर क्या बताएं आपको बारबर अगर कोई हमारे घर में चोरी करने घुसा है तो वो नंगा क्यों काएगा चोरी करने कोई ऐसा भेज बना के चोरी करता है क्या तेखो ये सब जूट है हमने भी भागते हुए देखा था उस आदमी को काला कबड़ा पेन रखा था इंतम चर्सी जैसा लग रहा था और आपकी अम्मा ने हमें ही चरेत्रीन साबित कर दिया देखो वो ये सब ना हम दोनों को दूर करने के लिए कर रही है हम आपसे साफ साफ कहे देते हैं कि इस जनम तो प्या अगले साफ जनम तक हम आपको दूर नहीं जाने देंगे समझे आप बाकि आप हमें यहां से लेए चलो लो अब क्यों नहीं समझते हम अम्मा से बहुत परिशान हो गए हैं वो हमें चैन से जीने ही नहीं दे रही हैं जीने तो वो नहीं देगी इज़त से ना तुमको ना हमको बिटा तुम्हें काम करो लखनाओ का जो रेस्टरेंट है ना वो बेच के तुम कानपूर में कोई नया बिजनस फोल लो अम्मा पापा ने सालों पहले दुकान खरीदी थी और आज भी काफी अच्छी खासी चल रही है अब ऐसे में दुकान बंद करके नया बिजनस करना तो कितना रिस्की होगा अब अगर पैसे डूप गए तो करजदारों को पैसे कैसे लो टाइक अब देखो जो भी है आप शांत रहो तो हमको अपना काम करने तो और ऐसे भी काफे बंद करने का टाहिम हो गया है और मुझे हिसाब करना है खीक है तो तुम देखते रहो कि तुम्हारी बीवी तुम्हारे पीट पीछे क्या गुल खिलाती है लेकिन एक बात हम तुमको बता देते हैं कि हम चुप नहीं रहेंगे अम्मा अम्मा करें तुना बाभी तुना बाभी कि जा है हमारे घर में क्या कर रहे हो लनलन बस ऐसे ही चाजी, सोचा आप लोगों का हाज चाल लेलू इसकी कोई जरुवत नहीं है हम खुश है, शान्ती से है अगर तुमको शान्ती नहीं चाहिए न तो ही आना इस घर में हमारा हाल चाल पूछने, समझें? हाँ, मज़ा तो है, पैसे आजकल हैं कहां आप, एक जमाना हो गया आपसे मिले, आगे कभी? मन तो हमारा भी बहुत करता है बाप भी आपसे मिलने का, लेकिन सुना है कि आपकी सासु मा, आपके चाहने वालों के पिछे ऐसे पड़ी हो जैसे दिलिया मसान का भूध अरे नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, हाँ वो पहले से थोड़ा सक्त हो गई है, बढ़ा मैंना, कोई प्रॉब्लम नहीं है थोड़ा माहूल शांत हो जाए, तिर देखते हैं बाप, ठीक है भी रखते हैं ठीक है दूसरे को फोन करते हूं इस बुड़ियाने तो मानो, उमारी जिंदिए पर ग्रह लगाने का ठान रख है इसका कुछ ना कुछ तो पुक्ता इलाज करना ही पड़ेगा अजय को ए बादार कि बादाने काठी प्रह जबर लाखंड़ा झाल प्रश्वा ठीक है भी तो झाल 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 झाल